Hello my dear friend, this is Anshuman Dixit, your financial consultant. आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं। आज टीचर्स डे का ओकेजन है और मैं ये चाहता हूँ कि शिक्षक दिवस के अवसर पे हमारे जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको कुछ ऐसी इन्फॉर्मेटिव चीज़ मिले। और क्योंकि मैं फाइनेंस में डील करता हूँ और वित्तीय सलाह देता हूँ लोगों को, पोर्टफोलियो मैनेज करता हूँ, stock market, म्यूचुअल फंड के बारे में आप लोगों को जानकारी देता हूँ, तो मैं आपको अपने फील्ड से रिलेटेड कुछ बहुत अहम चीज़ें बताने जा रहा हूँ जो अगर आप ध्यान से सुनेंगे, इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो वो आपके लाइफ में भी जिस तरह से अभी मार्केट ने वी शेप रिकवरी करी है, तो अगर आपकी लाइफ में भी एक वी कर्व या जे कर्व आ जाएगा और आप अपनी लाइफ में एक जे कर्व अचीव कर पाएंगे। तो रॉबर्ट टी कियोसाकी का नाम आप लोगों ने सबने सुना होगा, जिनकी बहुत फेमस बुक है रिच डैड पुअर डैड, और उन्होंने अपनी किताब में ये बताया है कि हमारे स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ में बहुत सारी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं, बड़े-बड़े पीएचडी, एमबीबीएस, बीटेक और पता नहीं क्या-क्या कोर्स चलते हैं, लेकिन वो सारे कोर्स करने के बाद भी और अपने पर्सनल लाइफ में वो अगर एक सेटिस्फैक्ट्री पोजीशन पे इंडिविजुअल कोई पहुंच भी जाता है, डिग्री भी पा लेता है, एक अच्छी जॉब भी मिल जाती है, लेकिन इसके बाद भी बहुत बार ऐसा देखा गया है कि वो अपनी फाइनेंशियल लाइफ को मैनेज नहीं कर पाता और पूरी ज़िंदगी कर्ज में रहता है, स्ट्रगल करता रहता है, जिसकी वजह से उसकी प्रोफेशनल लाइफ भी डिस्टर्ब रहती है और पर्सनल लाइफ भी डिस्टर्ब रहती है। मैंने अपने सराउंडिंग में बहुत सारे ऐसे दोस्तों को देखा है, बहुत सारे ऐसे फैमिली मेम्बर्स, रिलेटिव्स को देखा है जो लोग पढ़ाई लिखाई में बहुत अच्छे थे, अच्छे अच्छे संस्थानों से बीटेक किया उन्होंने, पीएचडी करी और बहुत अच्छी प्रोफाइल पे जॉब कर रहे हैं, बाकी सारी लाइफ में भी सारी चीज़ें उनको, लेकिन वो फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं और वो हमेशा डेट ट्रैप में फंसे रहते हैं। एक एक दो दो तीन तीन क्रेडिट कार्ड के बिल चल रहे हैं, लोन पे ईएमआई चल रही है, गाड़ी की ईएमआई चल रही है, और लाख सवा लाख रुपए महीना कमाने के बावजूद वो फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को वो सूत्र बताने जा रहा हूँ, वो फॉर्मूला बताने जा रहा हूँ जिससे आप, अगर आपकी इनकम कम भी है तब भी अपने लाइफ को आप बहुत अच्छे से कैरी ऑन कर सकते हैं और अपनी जो भी आपकी कमाई है उसमें आप कैसे अपनी लाइफ को बेहतर तरीके से चलाएं, इसके बारे में हम बहुत शॉर्ट में बात करेंगे। और अगर आपने इसको अपनी लाइफ में अमल किया तो डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो इसका फॉर्मूला हम लोग लेते हैं richest man in Babylon book से, और उस किताब में ये बताया गया है कि हर एक इंसान को एटलीस्ट अपनी कमाई को कुछ पार्ट में डिवाइड करना चाहिए और हर हर एक इंडिविजुअल को अपना टेन टू ट्वेंटी परसेंट ज़रूर सेव करना चाहिए अपने भविष्य के लिए, अपने फ्यूचर के लिए। और आपने मेरे बहुत सारे प्रीवियस वीडियोस में देखा होगा कि अगर कोई एक कि अगर कोई भी individual one thousand, two thousand, three thousand rupees per month save करता है और ये वो डिसिप्लिन से लंबे समय तक ऐसा करता रहता है, तो पहली बात तो ये कि उसके लाइफ के मीडियम टर्म टारगेट्स अचीव होते हैं और जो उसका सबसे लॉन्ग टर्म टारगेट है यानी कि उसका रिटायरमेंट प्लान, वो भी बहुत सक्सेसफुली वो अचीव कर सकता है। और मैंने आपको एक कैलकुलेशन दी थी कि अगर कोई one thousand rupees per month invest करता है और वो ट्वेंटी ईयर की एज से स्टार्ट करता है, यानी कि आप सारे लोग स्टूडेंट्स हैं, ग्रेजुएशन कर रहे हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं, जो ज़्यादातर मेरी ऑडियंस है, और M B A, B take, इस तरह के बी बी ए, इस तरह के कोर्स कर रहे हैं, तो आप लोग अगर इस लाइफ से ही, इस एज से ही वन थाउजेंड, टू थाउजेंड रुपीज़ अपनी पॉकेट मनी से, या फिर आप जो फ्रीलांसिंग का काम करते हैं, या फिर आप लोग जो ट्यूशन पढ़ाते हैं, उससे अगर आप अपनी पॉकेट मनी से या इस तरह के जो भी आप अर्निंग करते हैं उससे एक दो तीन हज़ार रुपये महीने सेव करने लगें, तो जब आप फिफ्टी ईयर के एज के होंगे और आपने सिर्फ वन थाउजेंड पर मंथ सेव किया होगा तो आपके पास one point four three crore rupees हो जाएगा। तो दोस्तों, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आपकी अर्निंग कुछ भी हो, हमें सेविंग की हैबिट डालनी चाहिए। और जितने भी बड़े फिलोसफ़र हैं और जो फाइनेंशियल ट्रेनर हैं, और मैं खुद भी ये बताता हूँ कि आपकी जो भी अर्निंग हो रही हो आप उसको दो या तीन पार्ट में डिवाइड करिए। एक अर्निंग होनी चाहिए जो आप भविष्य के लिए निवेश करें, एटलीस्ट ट्वेंटी परसेंट ज़रूर होना चाहिए, not less than twenty percent in any case, आप कितना भी कमा रहे हैं। और वॉरेन बफेट साहब ने ये कहा था कि अगर आप कुछ भी निवेश करना चाहते हैं, बचत करना चाहते हैं, तो आप ये सोचें कि जो मैं खर्चा करता हूँ उसके बाद जो मैं मंथ एंड में बचेगा मैं उसका उसको निवेश कर दूंगा, तो वो कभी नहीं हो पाएगा। आपको क्या करना है, अकॉर्डिंग टू वॉरेन बफेट आपको करना क्या है, आप पहले इन्वेस्ट कर दीजिए, फिर जो बचता है उसमें आप अपने मंथली को मंथली खर्चों को प्लान कर सकते हैं। तो फर्स्ट टाइम आपको क्या करना है, एटलीस्ट ट्वेंटी परसेंट अपना सेव कर देना है अपने भविष्य के लिए, medium to long term goals के लिए। रिमेनिंग एट्टी परसेंट में आपको फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट आपको अपने डे टू डे के एक्सपेंसेस के लिए जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, आपका ग्रोसरी का खर्चा, इलेक्ट्रिसिटी बिल, हाउस टैक्स जो बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है, मोबाइल का बिल, राशन, ये सब सारी चीज़ें पे खर्च करना है। उसके बाद जो आपका रिमेनिंग थर्टी परसेंट बचता है, थर्टी परसेंट में आप अपने लाइफ को एंजॉय कर सकते हैं। उससे आप अपने गैजेट, घूमने फिरने की चीज़ें और कपड़े और जो भी आपको पसंद है वो आप प्लान कर सकते हैं। तो अगर आप ट्वेंटी थर्टी फिफ्टी रूल को फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपके लाइफ को इससे बहुत ज़्यादा सुकून मिलेगा। आपको किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे कोई फाइनेंशियल स्ट्रगल नहीं करनी पड़ेगी। और जैसे जैसे आपने अगर एक बार सेविंग की हैबिट डेवलप कर ली तो जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आप अपनी और आपकी जैसे जैसे आपकी अर्निंग बढ़ती जाएगी वैसे वैसे आप अपनी सेविंग्स को बढ़ाते चले जाएंगे। आप आपकी एक सैलरी एक सेटिस्फैक्ट्री लेवल तक पहुंच जाती है तो लोग 50, 60, 70, 80% तक सेव कर सकते हैं। क्योंकि इंडिया में और बेसिकली टीयर थ्री सिटीज़ का जो लिविंग एक्सपेंस एक्सपेंसेस है और जो डे टू डे लाइफ का खर्चा है वो भी बहुत नॉमिनल है और कोई भी फैमिली आराम से पंद्रह बीस पच्चीस हज़ार रुपये में अच्छी तरह से रह सकती है। जो हमारे देश के टीयर टू और टीयर थ्री सिटीज़ हैं, मैं टीयर वन की बात नहीं कर रहा, मेट्रोज़ की बात नहीं कर रहा। तो आ, हमारे यहाँ का जो ओवरऑल लिविंग एक्सपेंस है वो भी काफ़ी कम है। तो इसलिए अगर आप महीने का एक लाख रुपए तक कमा कमाने लगते हैं आगे चल के, तब आप आराम से साठ सत्तर परसेंट तक सेव कर सकते हैं। और जो आपकी investment की सेविंग है और वो भी आपकी अगर आप उसको अच्छे से वाइजली इन्वेस्ट करते हैं तो उससे भी बहुत अच्छा रिटर्न आने लगता है। और हमारा सबसे पहले ऑब्जेक्टिव ये होना चाहिए, जैसे मैंने आपको पंद्रह अगस्त में जो मैंने वीडियो रिलीज़ किया था financial freedom के बारे में, उसमें मैंने आपको बताया था how to achieve financial freedom. तो financial freedom अचीव करने के लिए पैसिव इनकम का रोल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको अपनी सेविंग से, छोटी-छोटी सेविंग से एक ऐसा कॉर्पस क्रिएट करने की कोशिश करनी चाहिए और जल्दी से जल्दी करने की कोशिश करनी चाहिए कि आपके जितने भी डे टू डे के एक्सपेंसेस हैं, अगर आपको लगता है कि महीने का खर्चा आपका ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है तो आपके पास पैसिव इनकम के ऐसे सोर्स ज़रूर होने चाहिए जो आपको मिनिमम ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ बिना कोई काम करे क्रेडिट करता रहे। आप अगर कहीं पे भी हैं, आप घूम रहे हैं, आप एंजॉय कर रहे हैं, आप गोवा के बीच में लेमोनेड पी रहे हैं, तब भी आपके अकाउंट में जो आपको मंथली एक्सपेंस चाहिए उतना क्रेडिट हो जाना चाहिए। तो ये पैसिव इनकम होती है और हमें इसको बनाने के लिए अपने कॉर्पस को, अपनी सेविंग्स को ज़्यादा से ज़्यादा करने की कोशिश करनी चाहिए। यानी कि आप जितनी जल्दी उस कॉर्पस को क्रिएट कर लेंगे, जितना जितने में आपको मंथली एक्सपेंसेस के बराबर पैसा आपके अकाउंट में क्रेडिट होते होने लगे, तो आप फाइनेंशियली फ्री हो जाएंगे और आप, आप उस समय आपका दिमाग नेक्स्ट लेवल पे पहुंच जाएगा। आपके पास कोई बर्डन नहीं होगा, कोई प्रेशर नहीं होगा, फ्री होकर काम कर रहे होंगे और डेफिनेटली उस समय आपकी अचीवमेंट, आपकी परफॉर्मेंस नेक्स्ट लेवल पे पहुंच जाएगी और आप एक नए जोश से काम कर पाएंगे। ऐसा मैं नहीं आपको कह रहा हूँ कि जब आपने financial freedom अचीव कर ली तो आप काम करना बंद कर देंगे। जब आपको financial freedom आप अचीव कर लेंगे तो आप अपनी मर्जी से काम करेंगे, अपने फ्लेक्सिबल टाइमिंग के हिसाब से काम करेंगे, अपनी लोकेशन से काम करेंगे। अगर आपको मन कर रहा है कि आपको हिल स्टेशन से काम करना है, आप वहाँ से काम कर सकते हैं। आपको लगता है किसी फार्म हाउस से काम करना है, आप वहाँ से कर सकते हैं। आपको जिस समय मन कर रहा है आप उस समय काम कर सकते हैं। तो हमें नाइन टू फाइव की जॉब की जो एक जंजीरें होती हैं उससे आप मुक्त हो जाएंगे और आप उस समय आपका दिमाग नेक्स्ट लेवल पे चला जाएगा, क्योंकि आपके ऊपर कोई बर्डन नहीं होगा, आप फ्री होके काम कर रहे होंगे, आपको ये प्रेशर नहीं होगा कि मुझे घर का चलाना है, मुझे बच्चों की पढ़ाई देखनी है, मुझे घर की रोटी देखनी है। और जब आप इस तरह से फ्री होंगे और आप जितना ज़्यादा यंग होंगे उतने आप प्रोडक्टिव हो जाएंगे, यानी आपको ये काम जल्दी से जल्दी करना है। जितनी कम एज में आप financial freedom अचीव कर लेंगे उतनी उतनी ज़्यादा प्रोडक्टिव आपकी लाइफ होगी, क्योंकि जब आप financial freedom अचीव कर लेते हैं तो आप सारे बंधनों से आज़ाद हो जाते हैं और आप अपने हिसाब से, अपनी लोकेशन से, अपने मर्जी से काम करते हैं और अपनी मर्जी का काम करते हैं और आप जिस चीज़ में पैशनेट होते हैं वो आप काम करते हैं। तो इस तरह से money will become by product. तो आप अगर इतनी अपने पैशन को फॉलो करेंगे, आपके पास कोई बर्डन नहीं होगा, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होगी, कोई लोकेशन नहीं कि आपको पर्टिकुलर जगह रिपोर्ट करने जाना है, रात को आठ बजे तक बैठना है ऑफिस में, आप कहीं से भी काम कर पाएंगे। आप हिल स्टेशन से काम कर सकते हैं, आप फार्म हाउस से काम कर सकते हैं, आपको शाम को मन है तो आप शाम को काम कर सकते हैं। तो लोकेशन फ्रीडम भी रहेगी, टाइम फ्रीडम भी रहेगी और financial freedom भी मिलेगी। तो इस तरह से आज शिक्षक दिवस के मौके पे मैं आप लोगों को ये सफलता का सूत्र बता रहा हूँ और अगर आप सारी ऑडियंस इसको फॉलो करेगी तो डेफिनेटली आपको भी इससे बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलने वाला है, क्योंकि मुझे पता है कि हमारे कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ इन चीज़ों को नहीं बताते हैं, वो इसके बारे में बात नहीं करते हैं। तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं ज़रूर आपको ये चीज़ बताऊंगा। और क्योंकि मैंने अपने देश में फाइनेंशियल लिटरेसी को बढ़ाने का बीड़ा उठाया हुआ है, तो आप लोगों से ये अनुरोध है, आग्रह है कि आप लोग भी मेरे इस फ्रीडम स्ट्रगल में, इस वित्तीय स्वतंत्रता के आंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए मेरे साथ जुड़ें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, अपने फ्रेंड्स तक, फैमिली मेम्बर्स तक पहुंचाएं, सो that कि उनको भी इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी मिले और वो भी जल्दी से जल्दी financial freedom को अचीव कर पाएँ। और वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।